समुद्री सतह देखी 27 मिटर माथी उभिहे को फुल्चो की परवत को धुरी मां माई को मंदीर का साथ है दूर संचार तथा मौसमी अवस्था को बारे मां सूचना दिने सम्मेंत्र जडान गरिये का टाओर हरू छन। संचार केंद्र को सुरक्ष्या मा खटिये का सुरक्ष्या कर्मी र कर्मचारीले फुल्चो की पुगने परियाटकलाई स्वागत गर्ने गर्दा छन। ललितपूर को गोदावरी कुंड भन्दा केई दक्षिन मा रहेको नवदूर्गा मंदीर र जल धारावाट उकालो लागेर फुल्चो की जाना सकिन छा। दारी पाले जहीं ज्यावपलाय का ब्रिध व्रिक्षे को रूप हेरदै जादा खरले सजिये को बाटो आउंचा। फनक का एक फनको मारे पची फुल्चो की को धुरी मा पुगिन छा। माई को थान वरी परी फुल्पाती उम्रे र देवी को संदर यवड़ाय का छन। माई दर्शन गर्ने परिकरमा पतमा दाईने ब्रत गरी देवी को आरधना गरने चलन छा। फुल र शस्त्र हरुले देवी माठ शोभीच्छा। चीशो हावा संगय तोरण फरफराय रहे का छन। आकाश को बादल सिरै छुने गरी समेप मा हुई की दैचा। समुद्र को संदेश लियरा आयको बादल हिमालती र हतारी र गई रहे को छा। सगर्व संग प्रतक्ष संबाद होने फुल चोकी को यो थुमकाले शीखर गंगा भई पवित्रता प्रदान गरी रहे को छा। पारी हिमालय परवत भने युँ बोकेर छीटो आउ बिलंब नगर भने बादलाई आभवान गरी रहे को लागदा छा। संबेदन सील अंगको रुप मा समेत रहे को परवती अक्षेत रहो। एसले गर्दा यो धुरी को अवलोकन रहे हिमुद मा कैले कामी परने हिमापात ले गर्दा यहां धेरे मानिसर को आकर्षन बड़ी रहे को छा। र येसका साथ मा फुल्चो की माई को धार्मिक तथा सामस्कृतिक महत्तोपनी निक्कै उच्च रहे को हमी पवराणिक प्रसंग अरुबाट प्राप्त गर्न सक्त छों। क्यामरा मा विश्नु थापा रन्नारण भंडारी फुल्चो की ललित्पूत।